सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं गूगल अकाउंट के बारे में। गूगल अकाउंट के जो कमेंट्स हैं वो बहुत सारे मुझे देखने को मिले हैं और प्रॉब्लम तो क्या है कि जल्दी से हो जाती है, लेकिन उसे सोल्व करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो कई ऐसे अकाउंट्स हैं जो कि वापस आ पाते हैं और बहुत सारे जो अकाउंट हैं वो वापस नहीं आते हैं। कोशिश यही रहती है कि जो भी जिसकी भी प्रॉब्लम है वो पूरी सॉल्व हो, लेकिन ये चीज़ क्या है कि अगर कोई प्रॉब्लम हो तो उसका पता नहीं लगता कि कब प्रॉब्लम हो जाए, लेकिन उसका सॉल्यूशन जो है वो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो जिनके साथ ये हो चुका है और जिनके साथ अभी तक नहीं हुआ है, मतलब कि कई बार क्या होता है कि अकाउंट कोई चोरी कर लेता है, आईडी पासवर्ड चोरी करके आपके जो नंबर वगैरह है वो चेंज कर देते हैं, और या फिर अभी क्या है कि 2 Step verification हम ऑन कर देते हैं अपने गूगल अकाउंट पे, तो उसमें हमें एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि हमें करनी चाहिए, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Anoop Kumar, आप देख रहे हैं anuaktechnicalshow। So guys, video start करते हैं। तो दोस्तों, जब हम अपने गूगल अकाउंट पे 2 Step verification फीचर को इनेबल कर देते हैं, तो जब हम अपने डिवाइस से अदर डिवाइस में जब भी अपना Google account login करेंगे तो वहाँ पे क्या होगा कि हम ईमेल और पासवर्ड डालने के बाद भी वहाँ पे ओपन नहीं होगा, क्योंकि 2 Step verification होगा। और जो आपने पहले मोबाइल में, जिस मोबाइल में पहले लॉगिन करके रखा है, वहाँ पे एक notification आपको मिलेगा गूगल का, वहाँ पे आपको 2 Step verification की जो notification होगी वहाँ पे आपको यस करनी होगी, या फिर आपको नंबरिंग मिलेगी, वो नंबरिंग टाइप करके आपको वहाँ पे परमिशन देनी होती है, तभी वो दूसरे मोबाइल में जो है ओपन होता है। अदरवाइज़ क्या होता है कि हमारे मोबाइल से जो है कि लॉग आउट हो जाता है, अपने मोबाइल को हम रीसेट कर देते हैं, या मतलब कि अदर प्रॉब्लम हो जाती है, जिससे क्या होता है कि हमारे पास या हमारा मोबाइल नहीं रहता, चोरी हो जाता है, तो हमारा अकाउंट बहुत ज़्यादा मुश्किल में पड़ जाता है कि हमें वापस अकाउंट कैसे लाना है। अगर आपने 2 Step verification लगाया हुआ है और अगर आप पासवर्ड फॉरगेट भी करते हो तो पासवर्ड फॉरगेट भी नहीं हो पाता है, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। यही मेरे फ्रेंड के साथ भी हुआ है, तो इसीलिए मैंने ये ज़रूरी समझी कि अभी क्या है कि गूगल अकाउंट तो सभी के पास है और 2 Step verification जो है कि ऑलमोस्ट सभी रखते हैं, तो इसमें आपको क्या करना चाहिए ताकि अगर पासवर्ड फॉरगेट नहीं हो रहा है, आपका मोबाइल चोरी भी हो गया है, या किसी भी वजह से आपको जो है कि अपना जो अकाउंट है वो दूसरे डिवाइस में ओपन करना पड़ जाए कभी भी, और 2 Step verification इनेबल है, आपको ये फीचर के बगैर आप कैसे उस अकाउंट को ओपन कर पाएंगे, उसके लिए मैं आपको यहाँ पे कुछ टिप्स मैं आपको बता रहा हूँ, जिसमें क्या होगा कि आप जो है कभी भी प्रॉब्लम हो जाए तो उसे आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। तो आपको 2 Step verification इनेबल करने के बाद आपको एक काम जो है कि ज़रूर कर लेना है, वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पे जीमेल में चले जाना है, या फिर आप डायरेक्ट क्रोम ब्राउज़र से जो भी है कि इस पेज पर आ जाओगे जो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको अपने अकाउंट का लोगो मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। देन क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना अकाउंट जो भी है उसे लॉगिन करना है पहले।
यहाँ पे आपको गूगल अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे अगर आपके मोबाइल में ये ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र में आपको वहाँ पे आपको टाइप करना है गूगल अकाउंट, ठीक है। वहाँ पे आप जो है कि अगर आप उस पर ओके करते हो तो इस पेज पर आ जाओगे और यहाँ पे आपको जो है कि बहुत ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट जो कि मैं आपको टिप बताने वाला हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो यहाँ पे आपको करने को मिलेगी। यहाँ पे आपको सबसे पहले होम का ऑप्शन है, उसके बाद पर्सनल इन्फो, उसके बाद है डाटा एंड प्राइवेसी, उसके बाद है सिक्योरिटी। सो गाइज़ सिक्योरिटी में आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको पता चल जाता है कि आपने 2 Step verification ऑन करके रखा है या फिर ऑफ है, ठीक है, ये आपको यहाँ से पता चल जाएगा। और यहाँ पे थोड़ा आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, recovery mobile number और recovery email. यहाँ पे आपको क्या करना है, जो आपके पास परमानेंट है जो mobile नंबर रहता है, आपका जो पर्सनल mobile नंबर है वो यहाँ पे आपको डालना है, ताकि अगर कभी भी प्रॉब्लम हो जाए आप पासवर्ड फॉरगेट ना कर पाओ और 2 Step verification अगर आपने ऑन करके रखा है तो आपके पास जो पहले वाला फ़ोन है वो नहीं है, तो इस नंबर ये जो नंबर होगा वो आपको बहुत काम में आएगा और आपका अकाउंट इसी से जो है कि ओपन होगा बाद में। तो यहाँ पे आपको रिकवरी फ़ोन नंबर वही देना है जो आपके पास पर्सनल mobile नंबर है, ठीक है। उसके बाद नीचे की साइड है recovery email, यहाँ पे आपको एक अलग recovery email यहाँ पे आपको डाल देनी है। जब कभी भी आप अगर मान लो कि आपके पास mobile नंबर रही नहीं रहता, जो आपने रिकवरी नंबर दिया है वो आपके पास नहीं रहता, यहाँ पे recovery email आपने दे रखी है कोई भी, तो उससे भी आप जो है अपना अकाउंट बाद में रिकवर कर पाओगे। अगर आपका मोबाइल खो गया है या फिर 2 Step verification करने के बाद आपके पास वो मोबाइल नहीं है, जो भी प्रॉब्लम आए तो उसमें क्या है कि आपको एक तो यहाँ पे रिकवरी फ़ोन नंबर दे देना है और एक यहाँ पे आपको recovery email दे देनी है, ताकि जब कभी भी आगे आपको प्रॉब्लम आए Google account open करने में या फिर आपके पासवर्ड फॉरगेट नहीं हो रहा है और 2 Step verification आपने ऑन करके रखा है, ओपन नहीं हो रहा है, तो उस समय में ये आपको दोनों चीज़ बहुत ज़्यादा काम में आएगी और इसी की मदद से जो है आप अपना Google account open कर पाओगे। अदरवाइज़ आप जो है कभी भी जो अपना गूगल अकाउंट होगा वो ओपन नहीं कर पाओगे अगर आप ये चीज़ें नहीं रखते हो। अगर आप ये यहाँ पे कई बार क्या होता है कि मेरे जो फ्रेंड है वो यहाँ पे recovery email जो दी गई है, यहाँ पे क्या किया कि जो पहले उसने ईमेल जो बना रखी थी जिस पर 2 Step verification जो फीचर है वो ऑन किया था, वही ईमेल यहाँ पे डाल दी। तो क्या हुआ कि जब वो रिकवर कर रहा है तो उसी ईमेल पे कुछ जो भी डेटा जा रहा है या फिर पासवर्ड फॉरगेट या फिर जो भी जो उसका अकाउंट से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन जा रही है वो इसी ईमेल पे जा रही है। उसने कोई अदर ईमेल नहीं दी ताकि उस पर वो notification जा सके और उसने mobile नंबर भी नहीं दिया, तो इस वजह से उसका अकाउंट अभी ओपन नहीं हुआ है। और ये video मैंने बनानी ज़रूरी समझी ताकि आपका जो गूगल अकाउंट है, अभी गूगल अकाउंट के अंदर हमारी बहुत सारा डेटा रहता है और अगर इस प्रकार से हम क्या करते हैं कि 2 Step verification ऑन कर लेते हैं अपने गूगल अकाउंट को सिक्योर करने के लिए, लेकिन उसी में हम ये चीज़ भूल जाते हैं जिससे हम भी इस अकाउंट को ओपन नहीं कर पाते। अगर 2 Step verification अगर ऑन किया है, मोबाइल हमारे पास नहीं है, तो ये प्रॉब्लम आती है, जिसमें आपको recovery mobile number और recovery email बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने ये चीज़ नहीं दी है, अभी जाके ऐड कर लो, क्या पता कल को कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। और अभी आप जाके कंफर्म भी कर लेना कि आपने जो ईमेल दी है या फिर मोबाइल नंबर दिया है वो चेंज करना है या फिर आपका जो यहाँ पे जो भी डेटा आपने दिया है वो सही है। तो ये कंफर्म करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये वीडियो मैंने बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट समझी, इस बात को बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी समझा, क्योंकि अगर मान लो कि कोई भी प्रॉब्लम हो जाती है तो उसे सुधारना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। प्रॉब्लम तो पता नहीं कब हो जाती है, लेकिन सुधारना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो अगर आपके पास कोई भी ईमेल है तो उस पर आपने 2 Step verification ऑन करके रखा है तो उस पर ये फीचर आप जो है कि ज़रूर ऐड कर देना, ये नंबर और ईमेल ज़रूर ऐड कर देना, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी ना पड़े। सो, आज की वीडियो में बस आपको यही बताने के लिए आया था। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर। मिलते हैं कुछ ऐसी ही वीडियोज़ के साथ।